ने लेते हैं एक आदमी को लिए जाने का अधाने साथ जारे मुस्पी ख़ए ने पीने का चक्कर में बहुत गर्मी लगी इसको बिंडर दिख्चा है बॉन्डरी लेखी लिए दाधी मजी आधी फिर मैं फोटो ऐसे ख़ड़े थे अंकल नीचे से आरे आप नीचे से आएसी ये गाईज मैं हूँ आपका दोस्त आपका भाई और आज डेट है 1 जनवरी 2024 और इस वक्त मैं मुझूद हूँ मलंगड कल्यान में और अभी मैं ट्रैकिंग करने वाला हूँ हाजी मलंग पहाड़ी ये उपर और हाजी मलंग पहाड़ी तग्रीबर देड़ किलोमेटर का ये आपके एक सब्सक्राइब के वाज़े से मेरी बहुत हिल्फ हो जाती है तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस ट्रैक को यहाँ पर आने के लिए मैं आपको बता दो कि अगर आप फर्स टाइम यहां पर आ रहे हैं तो आपको कल्यानी स्टेशन आना पड़ेगा आप कही अगर आ रहे हैं तो कल्यानी स्टेशन आप बस मिल जाएगी मलंगड के लिए और वहां से सेरिंग टेक्सी और आटो भी आप ले सकते हैं अग्त evalu ने कॉल देयं कि उप्सप्राराइट के ऐसमें कुछ नहीं हैं कुछ नहीं है कुछ कि नहीं में उसमें कुछ नहीं है कुछ नहीं है का थैट कि लुग καई कि ए हैै है हुआइ है 굳ाद है पुरुवात्मों आपको ऐसी कुछ रास्ते दिखेंगे थोड़ा सा बराबर उसके बाद थोड़ा सा और आगे हम चलेंगे तो हमें जो एना चड़ाई स्टार्ट हो जाएगी यहां पे वाटर का सिस्टम कैसा है पाइपलाइन है और लोग यहां से पानी भर रहे हैं यह लुझ यहां से निंची इसे एकते खिता सी कितना थो कितना दो टो ट्रचान खितना दो ट्राइब कितना थो ट्रुट्पर प्लस्णरा जाखरा कि अधीन भाइडाई टुक्ति तो ट्रूंढ गुएविक्त्ट जियो साथनों आधराख कितना 2 ट्रुट्ट्पर्पर्ण यह ticket है लेकिन पता नहीं किस चीज की ticket है यह दस रूपे पांस रूपे की एक ticket है दोस्ते देखिए ऐसे डोली भी जाती है जो लोग नहीं चढ़ पाते है इस पहाड प्योपर तो उन्हें इसी डोली में बैठा के लिखे जाये जाता है जो बुजुर्ग होते हैं पैर काम न अपने कंदे पर उठा के ले के चढ़ना बनाबर रास्ते पर तो इनसान चोको एक बाइए काम कर सकता है लेकिन अगर आपको पहाड चढ़ना और कुछ लोड ले के चढ़ना तो बहुत मुश्किल काम है ऐसे बहुतते कितना देते हैं एक अदमी को लेकर जाने का खाली लेके जाने का 15,000 रिटन भी लेके आते अब अच्छा तो देखिए ये बदा रहे हैं 14,000, 15,000 जैसे लोग जैसा वेट है इनसान का उसके इसाफ से इन लोग लेते है 14,000, 15,000 और वैसे इनका वर्थट है ये 15,000 या 14,000 लेना क्योंकि इसमें चार लोग होते हैं और चा काम होता है आने जाने का तो एक जनका अगर हम 30,000 भी पकड़े तो पूरे दिन की मेनत है और काफी खतरनाक मेनत है यहां पर अभी तो रास्ते फिलहाल बहुत सही है और आगे हम बढ़ेंगे तो रास्ते थोड़ से और कठीन होंगे और मुस्किलाद भरेंगे तो अभी त है ना है बहुत है यहां पर मांग की इसलिए दंडा लेके आते लोग ताकि हमला न कर दे हैं और वैसे टाइम जो है चड़ने का ट्रैकिंग का तो सुबा का टाइम ही बेस्ट होता है ठंडी का टाइम सुबा आएंगे तो अच्छा मौसम रहता है चड़ने के लिए सही रह बहर में अगर चड़ने के तो काफी भूप होती है और गर्मी के वाज़े से आप परिसान हो सकते हैं और ऐसा स्पोर्ट सूज अगर आपके पास है तो स्पोर्ट सूज पहेंद के आएं तो आपको चड़ने में कमफोटिबल होगा यह मैंने तगरीबन आधे घंटी का ट् थी बहुत ही खराब सीड़ी थी और डेंजरस थी बारिश के टाइम में बहुत ही कतनाग होता था तो अभी रास्ता मुझे सब कुछ अच्छा दिख रहा है यहां पर फिछ में आपको थोड़ी थोड़ी दूर पर ऐसी जूस की मसीने लगी हुई दिखेंगे जहां पर आप आगे अपना कंटिन्यू ट्रैक कर सकते हैं यह एनर्जी लेना जरूरी है अलकि इनके पास निम्बू पानी नहीं था तो इससे अपना काम चला लेते हैं यह आपको थोड़ा से महेंगा लेना पड़ सकता है उपर आप अगर चड़ेंगे तो 15 का 30 देना पड़ेगा दबल रेट सीदा यह देखो भाई एकदम खड़ी सीड़ी और यह रास्ता भी एकदम डेंजर है इसका पत्तर देख सकते हैं इसे कंडिशन कैसे रास्ते के अब आरिस के टाइम में क्या हाधत होती होगी यहां पे पीछी के जो रास्ते थे वो बहुत साहीर है बड़ी मु अब यह दो रास्ते कुछ अच्छे तो नीचे के जो साइड के थे रास्ते वो थोड़े अच्छे थे यहां पे लिकिन वेसी पुरानी कंडिशन में है आप अगल नीचे से आरे आप नीचे से इसी चड़का है अब नीचे जा रहे हुआ पुरोग पर दग नीचे जाते तो अच्छा यह पैर नीचे आपका मतलब अब बंदर यहां पर बहुत है यह पहली दर्गा आगी यह पहली दर्गा आगी अगर यह तो के पैटिए खाना और क्या झाथ का रहे है उच्छा bunları खा रहे है और यह जो और यह पाइब TW 3M ना यह पाईपर टकảiजिए हैं मेंन्द्रगा तक पांई नीगी ए और इसी पाईपरा बहुन से पानी जाद मिया घुने का अट कि पहली दरगाह है अगर आप ट्रैक करेंगे विए आप प्र रोग आते हैं जारत करते हैं उसके बाद कंटीन्यूंप से सफ़र करते हैं तो हम फिर से कंटीन्यू कर रहे हैं कि दोस्ते यहां पे एक बोड लगा हुआ है अब फर्वेरी को हर साल होता है तो अभी और दो गंटे के ट्रेक हम ने किया और जो फस्ट दर्गा आती है परस्ट जियारत है वहां तक आगे हैं और इसके बाद अब कि हमारा आधा पोने घंटे का ट्रेकिंग और बाकी है फिल्वाल और रास्ता के कंडिशन काफी खराब है यहां पर नीचे लिके जारे गो उपल लिके जारे गो नीचे जारे हो अच्छा जरोर जरोर मेनत तो करना पड़ेगा पहले दे रहे थे पोस्वाइसा इसने बहुत हाड आएगा अरे जैसा अभी पहले खड़े थे यार दुम लोग जली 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 यार इसे पाइले खड़े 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 खड़ा रहते भी थे ओएसा दिखाव निचा भी खड़े तो इसे खड़े दे हाड जी एक मंदिर फ़ष्ट यहां पर मंदिर भी है थोड़ी से चढाई की बाद आधे ज्याधा खड़ाई चढेंगे तो एक मंदिर मिलेगी य यहां बैंबेभा सबसाइब है है सबसाइं है भी नांसे हैं तो तक इसे बनाए हुए लोग ने पीछ बीच-बीच में रास्ते अएसे घर भी मिलते हैं लिए क्थ्ची मिट्टी के बने हुए मैं क्योंकि यहां पर इनका बिजनी्स है यह लोग सरबत नंबू पानी वगएर यहां पर बनेगा जो लाग के हमें उपर उतारेगा हाजी मिलंग दर्याय के लिए यह दिखिए इसका ट्रैक का अल्मोस्ट काम हो चुका है दो साल पहले यहां पर यह कंडिशन नहीं था इसकी और कुछ अलगी कंडिशन थी अभी यह टर्च पांसू मिंटर की दूरी यहां से दर्पर के ऊचेता हैं यह देखिए यह दर्गा की में वाली गली में हम खुछ चुके और यह देखिए यहां पर छोटी फोटे गेस्ट हाउस पगरा आपको रूम मिल जाएंगे रेस्ट करने के लिए अगर आ रहें यहां पर रूपने के इसाब से नाइट में चाहते हैं तो यहां पर इस्टे करने का इंतिजाम है छोटी छोटे रूम है बट फैमली के ठीक है फी जान पर सेफ कोई प्राउबलम नहीं है और ऑ़ जियाक्ट करने के लिए रोक जाते हैं जो है जूवर्य मिलं श्था मीश्थ भावा के साथ में कहा जाता है कर से इस क्यृश्ट आधा के साहघ है यहाँ पे फःड पे उतरे ते झाभाष्स यहां पर चिकन की दुगा अभी मार्किट के अंदर आ चुके हैं दरगा की जो मेन गली है वही गली है तो यह रही मेन दरगा हाजी अली अरे सॉरी हाजी मदंग यह मेन दरगा रही सामने अभी नमाज बढ़ेंगे जोहर की और सामने वह उपर दिख रहा होगा मेन पहाड इसके उपर भी कोई एक मजार है साइस से तो वहां पे भी लोग जाते हैं तो तक्रीबन मुझे यहां पे चढ़ने में तक्रीबन तीन घंटे लग गए और तीन घंटे में मैं तो तीन काई जाद है क्योंकि फर्स जन्वरी है 24 है यह देखिए अंदर गई है गेस्ट आउसकाइन का रूम होगे रहा है यहां पे और हम चलते हैं तोड़ा से किंची साइड में यहां पे कुछ ऐसा न जा रहा है यहां पे घर अगेरा भी हैं लोग रहते हैं काफी ज्यादा यह अधर लोग हैं विचाऊरे यहां पर देखो कैसे गुजारा गरते हैं जो पड़े वाले प्लास्टिक से बनाए हुए इसे घर अधर पत्थर प्लास्टिक से तो यह अभी यहां से मेरे को पूरी पहाड गार और यह सामने जो आपको पहार दिख रहा है इसके उपर भी लो लुक जाते हैं बर्ट हम नहीं जाएंगे क्योंकि बहुत डेंजर है और हमारे पास टाइम की भी कमी हम जाला टाइम भी नहीं रूकने वाले यहां से वापस जाना है हमको नीचे तो अगर वहां पे जाने के लिए अभी यहां से हमको और धाई गंटा लगीगा चड़ने में वह पाड़ी पर है तो दोस्तों हम लोग वापस नीचे आगे हाजी मलंग से नीचे उतर के हमको उतरने में तगरीबन सवा घंटा लग गया तो चड़ने के टाइम पर तीन घंटा लगा था हम लोग ने सवा तीन बजे स्टार्ट किया था उतरना और अभी 4.30 हुआ है तो वही कुछ सवा घंटा मुझे लगा उतरने में तो उतरने के लिए टाइम नहीं लगता और मेरे से पसी न देख सकते कितना जादा है उतरने में और ठंडी के टाइम में तो ठंडी में पसी न देख लो यहां पर कोई ठंडी बंडी नहीं है दो पहर के टाइम में खाली सु तो मुच विर्म बिते किसी और वीडियो साथ तेकेंड बाइबाइबाइ